24 फरवरी 2023 को प्रयागराज में हुए उमेश पाल हत्याकांड को लेकर एक बड़ी खबर है हमारे पास। उमेश पाल की हत्या से ठीक एक दिन पहले 23 फरवरी को प्रयागराज में एक पार्टी रखी गई थी। ध्यान से सुनिएगा, बड़ी खबर है। पार्टी atiq ahmed की पत्नी शाइस्ता ने दी थी, वो फरार है लेडी डॉन। इस पार्टी में atiq ahmed का बेटा असद भी मौजूद था। पार्टी में उमेश पाल की हत्या की प्लानिंग तैयार हुई और नाम जो दिया गया था उमेश पाल मर्डर की जो पूरा ऑपरेशन था उसको नाम दिया गया था ऑपरेशन जानू। रिपोर्ट देखिए आप।
उमेश पाल हत्याकांड पर सनसनीखेज पर्दाफाश। शूट आउट से पहले शूटरों की पार्टी, अतीक एंड कंपनी का ऑपरेशन जानू। mafia atiq ahmed और अशरफ की गोली मारकर हत्या कर दी गई है, लेकिन हर गुजरते दिन के साथ माफिया अतीक की क्राइम फाइल एक एक कर सामने आ रही है। साथ ही वो राज भी बेपर्दा हो रहे हैं जिसका ब्लूप्रिंट जेल में रहते हुए अतीक और उसके भाई ने बनाया था। अब आपको उस ऑपरेशन के बारे में बताते हैं जिसे अतीक एंड कंपनी ने उमेश पाल हत्याकांड को अंजाम देने के लिए बनाया था। नाम दिया गया ऑपरेशन जानू। क्या था ऑपरेशन जानू, कौन था मास्टरमाइंड और इस ऑपरेशन में कौन कौन से लोग शामिल थे, पूरी कहानी आपको डिटेल में समझाते हैं। दरअसल 24 फरवरी को प्रयागराज के धूमनगंज में उमेश पाल की गोली मारकर हत्या कर दी गई थी, लेकिन उसके एक दिन पहले यानी 23 फरवरी 2023 को प्रयागराज के चकिया में अतीक के शूटरों की पार्टी हुई थी। चकिया के मकान में माफिया अतीक की पत्नी shaista parveen, उसका बेटा असद भी शामिल हुए। साथ ही अतीक के वो शार्प शूटर मौजूद थे जिन्हें उमेश पाल की हत्या का ऑर्डर जेल से अतीक ने ही दिया था। उमेश पाल हत्याकांड में जिस महिला का नाम सबसे प्रमुखता से सामने आ रहा है वो है shaista parveen. Shaista mafia atiq ahmed की पत्नी है और फिलहाल फरार चल रही है। जब प्रयागराज हत्याकांड में पुलिस ने अतीक एंड कंपनी के तार खंगालने शुरू किए तो बड़ा पर्दाफाश हुआ। पुलिस ने जब अतीक के घर काम करने वाले हेल्पर राकेश को हिरासत में लिया तो उसने उमेश पाल हत्याकांड की एक एक कड़ी को जोड़ दिया।
हेल्पर राकेश के मुताबिक 23 फरवरी की रात शूटरों की पार्टी हुई थी। ये पार्टी प्रयागराज के चकिया में हुई थी। पार्टी में अतीक की पत्नी शाइस्ता, बेटा असद मौजूद थे। पार्टी में अतीक के शार्प शूटर गुड्डू मुस्लिम और गुलाम भी थे। ऑपरेशन जानू माफिया अतीक के दिमाग की उपज था, जिसका फाइनल ब्लूप्रिंट बरेली जेल में उसके भाई अशरफ ने बनाया था, जिसे अंजाम तक पहुंचाने की जिम्मेदारी शाइस्ता, असद, गुड्डू मुस्लिम और गुलाम की थी। ऑपरेशन जानू का टारगेट वकील उमेश पाल थे। 23 फरवरी को हुई मीटिंग में अतीक की पत्नी ने शूटरों को पैसे भी मुहैया करवाए थे। फुल प्रूफ प्लानिंग तैयार हुई और उसके अगले ही दिन उमेश पाल का बेरहमी से कत्ल कर दिया गया। एक वक्त ऐसा था उत्तर प्रदेश के प्रयागराज समेत कई जिलों में जब माफिया अतीक की तूती बोलती थी। अपने काले साम्राज्य को बढ़ाने के लिए अतीक किसी पर भी जुल्म करने से पीछे नहीं हटता था। अतीक का एक ऑडियो वायरल हो रहा है, जिसमें वो प्रयागराज एग्रीकल्चर इंस्टीट्यूट के पीआरओ रमाकांत दुबे को धमकाता नजर आ रहा है।
हाँ दुबे जी,
हाँ शमशाद भाई।
SPRA से आप क्या कह रहे थे कि मैं तो गोली मार देता लेकिन मैंने गोली नहीं मारा।
भैया हम कहें किसी कह सकते हैं, हम का उनसे
तेरी तैने कहा SPRA से कि मैं गोली मार देता, मैंने गोली नहीं मारा ना।
अब कोई कहने के भैया कुछ, अब कोई कुछ भी कह दे हम उसको क्या कह सकते बताइए।
तेरी दुबे जी मार, SPRA झूठ बोल रहा है।
मेरी तो कोई गलती भी नहीं थी, आपने हमको मरवाया।
नहीं, SPRA झूठ बोल रहा है। तुम तो कह रहे थे कि मैं तो गोली मार देता, है ना?
अब कह रहा भैया उसको हम क्या कह सकते हैं। मैं तो आपसे निवेदन रिक्वेस्ट ही कर सकता हूँ।
तुमको हम बताते हैं,
अब आप बड़े बड़े भाई हैं, कुछ भी आप कहें।
समझो। तुम SPRA के सामने बकैती कर रहे हो। करो शोध, हम बताते हैं।
मैं कुछ नहीं कहा भैया, ये
करो, घर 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 जाओ, घर ना जाओगे।
आपको भैया जो भी गुमराह कर रहा हो वो अलग मैटर है। मैं आपके विरुद्ध आज भी नहीं हूँ, कल भी नहीं था, परसों भी नहीं था, आज से नहीं। आज मेरी आपकी जो है 92 में मैं आपके जब मीरापुर में मैं रहता तभी मैं वहीं बैठता था आपके पास जा करके। आप मुझको बच्चे की तरह मानते थे, लेकिन आज मुझे बड़ा कष्ट हुआ कि आपको मैं भैया भैया आपको कहा, आपने मुझे मारा।
चलो नहीं, अभी तुम मार नहीं खाओ। अभी मार कहाँ देखे हो?
अब भैया आप बड़े भाई हैं, आप कहिए वहीं आए हमको मार दीजिए।
मार का मजा अभी कहाँ देखे हो?
आरोप है कि 2016 में अतीक अपने गुर्गों के साथ एग्रीकल्चर इंस्टीट्यूट पहुंचा और कॉलेज के शिक्षकों और अधिकारियों की बंद कमरे में पिटाई की। जब रमाकांत दुबे ने इसकी शिकायत की तो अतीक ने रमाकांत दुबे को धमकाना शुरू कर दिया।
15 अप्रैल को atiq ahmed और उसके भाई की प्रयागराज में हत्या कर दी गई। यूपी पुलिस की स्पेशल फोर्स अतीक की पत्नी शाइस्ता फरार गुड्डू मुस्लिम को तलाशने में जुटी है। लेकिन जिस तरह से एक के बाद एक अतीक और उसके आतंक के गवाह सामने आ रहे हैं, उससे माफिया अतीक की कुंडली से पर्दा हटता नजर आ रहा है।